कैथल जिले के गांव धेरडू के किसान सरकार की किसान हितैषी योजनाओं का लाभ उठाकर आधुनिक खेती कर अपनी आमदनी में वृद्धि कर रहे हैं। जिला बागवानी अधिकारी ने कहा कि वर्टिकल फार्मिंग यानी कम जगह में आधुनिक तरीके से खेती करके किसान अच्छा लाभ कमा सकते हैं। वर्टिकल फार्मिंग में कैथल जिला अग्रणी है। उन्होंने किसानों से आह्वान किया कि वह सरकार की किसान हितैषी योजनाओं का पूरा लाभ उठाते हुए खेती करें और अच्छा लाभ कमाएं।
परसेंट की इसमें सब्सिडी राशि जब किसान लगाता है उस टाइम पे दी जाती है और उसके बाद में जब वो पहली बार फसल लगाता है तो सत्तर रुपये प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से भी दो लाख अस्सी हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि फिर से दी जाती है। यानी कुल मिलाकर लगभग सत्रह लाख बासठ हज़ार रुपये की एक एकड़ पर अनुदान राशि विभाग द्वारा प्रदान की जाती है।
किसानों ने बताया कि उन्होंने पॉली हाउस में विभिन्न रंगों की शिमला मिर्च का उत्पादन किया तो इससे उनकी आमदनी में काफी वृद्धि हुई। उन्होंने बताया कि पॉली हाउस लगाने के लिए सरकार पैंसठ प्रतिशत अनुदान देती है।
ने एक पिछले साल इसमें कलर शिमला मिर्च लगाई है, लाल, पीली और हरी। उसमें खीरे से भी अच्छी पैदावार हुई। वो अब की बार साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये पर के जी भी बिकी है मार्केट में। जो सरकार ने स्कीम चलाई है, पैंसठ परसेंट सब्सिडी देती है और हमने सरकार की स्कीमों का लगभग बहुत ही फ़ायदा उठाया है।
शिमला मिर्च के माध्यम से लगभग हर एक एकड़ में पाँच से सात लाख रुपए की आमदनी खर्चा निकाल के हमें प्राप्त हो रही है, जिसके लिए मैं बधाई का पात्र भारत सरकार को मानता हूं, क्योंकि केंद्र सरकार और हरियाणा सरकार की जो योजनाएं हैं उनका लाभ पूर्ण मात्रा में किसानों तक पहुंच रहा है।